हिंदुस्तान पाकिस्तान के दुश्मनी जग जहिर है। भारत की हर सफलता से पाक को मिर्जी लगनात पैमाना जाता है। यही वज़य है कि जब चंद्रयान 2 मिशन स्वेड हो गया था तो विरोधी देश खुश हो गय थी। लेकिन अब उन्हीं विरोधियों का मोड बदल सत्ता जाने के बाद तारीफों के पुलबांध रहे है। भारत के मून मिशन चंद्रयान 2 का मज़ाक उडाने वाले पाकिस्तान के पूर मंत्री फवात छौधरी ने मून Beatles चंद्रयान 3 की जम कर प्रशंसा की है। यह वही प्रवात चावदरी है जो इमरान सरकार में मंत्र तब चंद्रयान का मजा कुडाया करते थी लेकिन अब मंगलवार को मून मी चंद्रयान 3 की प्रशंसा करते हुए इसे मानवजात की लिए एतिहासिग बता दिया है इसके साथ ही पाकिस्तानी मीडिया से भी गुजारिस की है कि वो चंद्रयान 3 के सौफ्ट लेंडिंग का प्रद्योगी की मंत्री रह चुके फवाद चौधरी ने तारीफ किये हैं इससे पहरे 14 जुलाई को भी जब इसरों ने अपना मून मिशन चंद्रयान 3 लांच किया था तब भी उन्होंने जम कर तारीफ की थी पाकिस्तान के पूर्व विज्ञान एवं प्रद्योगी की मंत्री फवाद चौधरी ने एक्स यानी की ट्विटर पर लिखा कि पाकिस्तानी मीडिया को कल शाम यानी 6 बचकर 15 मिनट पर चंद्रयान 3 की चंद्रमा की लैंडिंग को लाइव दिखाना चाहिए पूरा मानव जाति खासकर भारत के लोगों विज्ञानी और अंत्रिक्ष समुदाय के लिए ये एक एतिहास इछणा है बहुत बहुत बधाई हो इससे पहले 14 जुलाई को भी उन्होंने इस्तुरो के मून मिशन चंद्रयान 3 को लांच करते वक्त तारीफ की थी उस वक्त फावाद चौधरी ने लिखा था चंद्रयान 3 के सफलता पूर्वक लांचिंग के बाद उन्होंने कहा था चंद्रयान 3 के सफलता पूर्वक लांचिंग के लिए भारती अंत्रिक्ष एवर्म विज्ञान समुदाय को बढ़ाई और शुब काम नाए हालांकि इस रो ने इस बजट पर सवाल उठाते हुए फावाद चौधरी ने सीधे पीम मोधी पर निशाना साते हुए कहा था कि किसी अग्याद छेतर के लिए इतना बजट खर्च करना कहीं से बुद्धिमानी नहीं है आपको बताने कि चंद्रयान 2 के सौफ्ट लेंडिंग के दावरान इसरो का विक्रम लेंडर से संपर्ख तूड़ गया था इस पर पूर मंतरी फवाद ने इसरो और भारत का मजा कुड़ाते हुए इंडिया फेल्ड हैश्टेग चलाया था साल 2019 में मून मिशंग चंद्रयान 2 के दौरान चंद्रमा की सतय से 2.1 किलोमीटर दूर विक्रम लेंडर से संपर्ख तूड़ गया था बाद में नासा ने इस बात की पुष्टी की थी कि विक्रम लेंडर चंद्रमा की सतय पर दुरघटना ग्रस्थ हो गया है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ